अगर आपका AdSense अकाउंट अप्रूब नहीं हो रहा तो है वीडियो आपके लिए है इस वीडियो मैं आपको 10 ऐसे टिफ्स देने वाला हूँ जिसकी मदश से आप अपने AdSense अकाउंट को 100% अप्रूब करा सकते हैं जैसा कि आपको पता है AdSense के अप्रूबल की बहुत ही स्ट्रिक्ट पॉलिसी है मैक्सिमम केसिस में आपके ब्लॉग या वेप्साइट में AdSense का अप्रूबल नहीं मिलता अगर आप अपने AdSense अकाउंट को अप्रूब कराना चाहते हैं तो इस वीडियो को देखते रहे हैं वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे रिकर्ष्ट करता हूँ कि यदि आपने अभी तक हमारे चैनल साइवर वाव को सब्स्राइब नहीं किया है तो प्लीज इस रेट बटन पर किलिक कर आप हमारे चैनल को सब्स्राइब कर सकते हैं और वैल आइकोन पर ज़रूर किलिक करें सबसे फस्ट पॉइंट है बैलेट पी नेम और अड्रेस सो फ्रेंड जैसा की आपको पता है यदि आपका AdSense अकाउंट एग बार टर्मिनिट हो जाता है तो आपको उस नेम से AdSense का अप्रूर्वल नहीं मिलता यदि आपका केज दी कुछ इस तरह से है तो आप अपने किसी भी फैमिली मेंबर के नेम से AdSense account को अप्रूब करा सकते हैं सेकेंड पॉइंट है Remove other ads network अगर आप अपने blog या website को AdSense approval के लिए request कर रहे हैं तो आप किसी भी प्रकार की third party advertisement को अपने blog या website में यूज ना करें तो friend आप अपने blog या website से सारे third party ads network को remove कर दें then उसके बाद आप AdSense के लिए request करें third point है use top level domain maximum cases में priority top level domain को मिलती है जैसे कि .com, .in, .org, .net ये सभी top level domain है अगर आप एक blog से AdSense के लिए request कर रहे हैं तो maximum cases में आपका AdSense अप्रूब नहीं होता बटर दी आप अपने blog में top level domain को add करते हैं तो आपके approval के chances बढ़ जाते हैं so friend, maybe आप अपने blog के लिए request कर रहे हैं तो मैं आपको select करूँगा कि आप अपने blog में top level domain को add करें next point है check your content अगर आप अपनी website या blog पर ऐसा content upload करते हैं जो कि Google की policy के खलाफ है जैसे कि आप अपनी site में approval content को यूज़ कर रहे हैं hacking, tricks, इस type का idea आप content यूज़ कर रहे हैं तो आपको adsense का approval नहीं मलेगा इसलिए request करने से पहले आपने site या blog के content को एक बार जरू चेक करें कि आपने ऐसा कोई content तो नहीं जाला जो Google की policy के खलाफ हो next point है improve your website और blog design so friends, approval request करने से पहले आपको अपने blog या website को एक professional तरीकी से design करना होता है ताकि जब adsense team आपकी site को चेक करें तो आपका approval reject ना हो इसलिए आप अपने blog या website को बहुत इक professional तरीकी से create करें next topic है set up your pages approval के लिए request करने से पहले आपको अपने blog या website में about page और सबसे important privacy और policy जिसमें आपको अपनी site की सारी policy को बताना है कि आप cookies को use करते हैं email को store करते हैं कुछ इस तरीके से आपको सारी policies को बताना होता है और आपको अपने blog या website में सारे pages को set up करना होता है ताकि adsense team को यह ना लगे कि आप एक temporary blogger है आप अपने blog या website में यह common pages है इसको आप जरूर add करें request करने से पहले next topic है write high quality post आप अपने blog या website पर किसी का copy content ना use करें क्योंकि आपको लगता होगा कि आप net से copy करके उसमें थोड़ी बहुत editing करके आप अपने post को create कर सकते हैं आप किसी भी तरह का fraud कर adsense का approval नहीं ले सकते हैं आपनी site पर original content को use करें adsense approval के लिए जरूरी नहीं होता कि आपको बहुत सारी post डालनी होती है यदि आपने 20 posts भी की हैं तब भी आपको adsense का approval मिल जाएगा आपको अपना content और matter original रखना होता है adsense approval लेने के लिए next topic है connect your website or blog google analytics यदि आप अपने blog या site को analytics से connect करते हैं तो approval की priority बढ़ जाती है क्योंकि google फिर आपके traffic resources को अच्छे से check कर लेता है आपके views कौन हैं कहां से आ रहे हैं कितना time spend कर रहे हैं अपनी site को analytics से जरूर connect करें next topic है submit your website or blog webmaster tool आप अपनी site को अलग-अलग webmaster जैसे google, wing, yahoo यहां पर जरूर submit करें जिससे आपके approval की priority बढ़ जाती है next और last point है check your traffic sources approval की request send करने से पहले सबसे important point यही होता है कि आपको अपने site यह ब्लॉक के traffic को check करना होता है कि आपका traffic different different ways से आ रहा है daily कितने views आ रहे है कितना time spend हो रहा है bounce rate क्या है किसी robot के थुरू तो traffic नहीं आ रहा है यदि आपके पास daily 300 user आ रहे है तब आप approval की लिए request करें यह जरूर नहीं होता कि आपकी site ज्यादा परानी होनी चाहिए तब आपको approval मिलेगा so friends यदि आप इन 10 tips को follow करते हैं तो आपको 100% adsense का approval जरूर मिलेगा so viewers इस video में सिर्फ इतना ही यदि आपको हमारी यह video पसंद आई तो please like करें, share करें और comment करें thank you for watching my video